सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार, स्त्रियों के नाक की बनावट से जानिय स्वभाव और भविश्य, लंबी नाक वाली स्त्रियां धन्वान होती हैं, एवं रानी के समान सुख प्राप्ट करती हैं। परन्तु यदि किसी स्त्री की नाक बहुत बड़ी हो तो वह क्रोधी स्वभाव की होती है। आगे बढ़ने से पहले सुख शान्ती एवं सम्रिध्य देने वाले भगवान विश्णु का ध्यान अवश्य करें। तेरही मेड़ी नाक वाली स्त्रियां महनती होती हैं। नाक यदि चप्टी हो तो ऐसी स्त्रियों के दामपत्य जीवन में मनमुठाव रहता है। चोटी नाक वाली महिलाएं धार्मिक होती हैं और इनमें जरूरत मंदों के प्रती सेवा भाव रहता है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन स्त्रियों के बाल सीधे होते हैं भाग्य ऐसी स्त्रियों के साथ रहता है। और ये हर काम बहुत सोच विचार करके करती हैं। ये सरल और जिम्मेदार स्वभाव की होती है और अपने व्यवहार से आसपास के लोगों में एक अलग छाप छोड़ती है जिन स्त्रियों के बाल घुंगराले होते हैं ये अपने और अपने परिवार के लिए भाग्यशाली होती है ये creative और मेहनती होती है और अपने काम को पूरी लगन से करती है इसी स्वाभाव के कारण ये अपनी एक अलग पहचान बनाती है जिन स्त्रियों के बाल मुलायम और कोमल होते हैं इनका जीवन सुखी होता है और इनमें कुशल नेत्रित्व की क्षमता होती है इनके स्वाभाव से लोग आसानी से प्रभावित हो जाते हैं और इन्हें समाज में खूब मान सम्मान प्राप्त होता है जिन स्त्रियों के बाल पतले और रेश्मी होते हैं वे रानी जैसा जीवन जीती हैं और धन संपदा की कभी कमी नहीं होती वे जरूरत मंदों के प्रतित दयालू स्वभाव की होती है और अपने रचनात्मक स्वभाव के कारण समाज में खूब मान सम्मान प्राप्त करती है सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार ऐसे चहरे वाली स्त्रियां होती है भाग्यशाली लंबे और पतले चहरे वाली महिलाएं लोगों से बातचीत की कला में माहिर होती हैं। इनका व्यक्तित्व प्रभावशाली होता है। लेकिन इन्हें किसी दूसरे से आदेश लेकर काम करना पसंद नहीं आता। गोल चहरे वाली महिलाओं को नए लोगों से बातचीत करना औ और नए दोस्त बनाना अच्छा लगता है। ये अपनी जिम्मेदारियों को पूरी इमानदारी से निभाती हैं। और कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी हिम्मत नहीं हारती है। चोड़े या चौकोर चेहरे वाली महिलाओं को बिना लाग लपेट के बातचीत करना पसंद होता है। ये बुद्धिमान होती हैं और इनके पास लोगों का नेत्रित्व करने का विशेश गुण होता है। समुद्र शास्त्र के अनुसार नाभी का आकार देखकर जानिय स्त्री का भाग्य और स्वभाव। जिस स्त्री की नाभी गहरी और गोल होती है। इनका घर हमेशा धन धान्य से भरा होता है और भौतिक सुक सुविधाओं की कमी नहीं होती। इनका दिल साफ होता है और बहुत ही भावुक किस्म की होती है। नाभी अगर लंबी होती है, ऐसी स्त्रियां महनती और मनमौजी होती है। इन्हें नए नए लोगों से जान पहचान करना पसंद होता है। ये भाग्यशाली मानी जाती हैं और इन्हें अपने दम पर जीवन में आगे बढ़ना अच्छा लगता है। जिस्क स्त्री की नाभी उपर उठी हुई होती है, इन्हें किस्मत के दम पर अचानक ही धन लाभ मिलता है। ये स्वभाव से काफी मिलनसार होती है।